कि आपका norcet 2023 को नस्ते नाबूद करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या तरीका काम में लें कि अब हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो कुछ 10 मिनट के लिए जो मुझे सुनेंगे उनके जीवन में कुछ अमूल चूक परिवर्तन होने वाला है, तो कुछ समय के लिए सुनने की कोशिश कीजिएगा। इसीलिए मैं एक क्वेश्चन कम करा करके आपको एक बेहतरीन चीज बता रहा हूं कि किस प्रकार की तैयारी करें। मैक्सिमम बच्चे अफरा तफरी में आ चुके हैं, मैक्सिमम बच्चे अब अफरा तफरी में है कि क्या करें क्या नहीं करें, कैसे होगा क्या नहीं होगा। तो अभी मैं आपके कमेंट बॉक्स नहीं देखूंगा और मैं आपको एक चीज बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले आपको कोई 10 किताबें नहीं, एक बुक को सेलेक्ट करना है। जो भी आपके पास में एक किताब है उस एक किताब का यूज करना है। 10 किताबें नहीं पढ़नी है, क्योंकि अपने को किसी को शो ऑफ नहीं करना है कि मैंने 10 किताबें पढ़ रखी है। एक किताब का ही यूज करना है, कोई भी करे। बेस्ट ऑफ प्रेफरेंस मेरी तरफ से निकल के आएगा वो होगी एनक्लेक्स। मेरी तरफ से अगर कोई बेस्ट किताब निकल के आती है तो वो होती है एनक्लेक्स और मोस्बी। ध्यान रखिएगा, एनक्लेक्स और मोस्बी दो अच्छी किताबें निकल के आती है मेरी नजरिए से। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपने जिस भी इंस्टीट्यूट से कोचिंग कर रखी है, ध्यान रखिएगा, चाहे उत्कर्ष से की होगी चाहे अटक से कटक तक कहीं से भी कोचिंग की रखी है, सब में बस 19-20 फर्क होता है। कुछ चीजें कोई रटवाता है तो कोई चीजें समझाता है, कोई कंसेप्ट लॉजिक रैशनल देता है तो कोई कुछ जानकारियां देता है। तो सबसे पहले आपको अपनी थ्योरी को कंप्लीट करना है। सबसे पहले आपको अपनी क्या करना है, थ्योरी को कंप्लीट करना है। आपको जहां से भी आपके पास में जो नोट्स अवेलेबल है, जिस भी इंस्टीट्यूट के नोट्स अवेलेबल है उनकी थ्योरी पढ़ें। अगर आपके पास में किसी इंस्टीट्यूट के कोई थ्योरी के नोट्स नहीं है तो आप इस एनक्लेक्स के नोट्स को प्रेफर कर सकते हैं। अगर आपके पास में कोई दूसरे थ्योरी के नोट्स है तो एनक्लेक्स की थ्योरी को ना पढ़ें। अगर आपके पास में दूसरे किसी इंस्टीट्यूट के नोट्स है तो आप एनक्लेक्स के नोट्स तक नहीं जाएं, क्योंकि घूम फिर करके लगभग सबने वही सेट कर रखा है मामला। तो सबसे पहले आपको थ्योरी पढ़ना है। सर अब हम थ्योरी कैसे पढ़ें, तो ध्यान रखिएगा, medical, surgical nursing, OBG, community, mental health nursing, fundamental of nursing, nutrition, micro, research management, मोटे मोटे रूप में सारे एक पीडिया, ये सारे सब्जेक्ट आपके सामने आ चुके हैं। ये आपके सामने सारे सब्जेक्ट आ चुके हैं। कुछ 5 मिनट के लिए सुनिएगा, बहुत अच्छी चीज है। सर अब हमें क्या करना है, तो ध्यान रखिएगा, पीडियाट्रिक सब्जेक्ट एक दिन में कंप्लीट हो जाएगा। Research management micro nutrition, research management micro nutrition एक दिन में कंप्लीट हो जाएगा अगर ढंग से थ्योरी पे है। ये थ्योरी के लिए मैं कितने घंटे बता रहा हूं, एक दिन को मैं 8 घंटे का मानता हूं पढ़ाई के लिए, क्योंकि रूल ऑफ 8 बताया था, 8 घंटे की पढ़ाई, 8 घंटे का आराम, 8 घंटे की नींद, ये आपको बता रखा था। तो एक दिन मेरी नजर में कितने घंटे का, 8 घंटे का। 8 घंटे अगर पीडियाट्रिक को पढ़ोगे तो एक दिन में पीडिया कंप्लीट हो जाएगी। रिसर्च मैनेजमेंट, माइक्रो न्यूट्रिशन तीनों को मिला के एक दिन में सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। हाँ, फार्मा को काउंट करवा देंगे। कम्युनिटी के लिए आपको एक दिन चाहिए, ओबीजी के लिए आपको एक दिन चाहिए। ध्यान रखिएगा, थ्योरी जो आपके पास में क्लियर है, क्योंकि 8 घंटे के अंदर बंदा 80 से 100 पेज पढ़ सकता है, 80 से 100 पेज थ्योरी के। और ये थ्योरी कैसे पढ़नी है, आपको रुकना नहीं है, आपको अखबार की तरह पढ़ना है। कुछ बच्चे होते हैं ना, वो अटक के बैठ जाएंगे कि कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है, क्या है क्या नहीं। आप पढ़ो congestive heart failure, heart muscles, ये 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 अखबार कैसे पढ़ते हो, वैसे आपको इस चीज को पढ़ना है। अखबार की तरह आपको इस चीज को क्या कराना है, मूवमेंट कराना है कि किस चीज में थ्योरी के जो भी कंसेप्ट निकल के आ रहे हैं उनको आप काउंटिंग करोगे। पीडिया हो गया, research management, micro nutrition, community हो गया, ओब्स हो गया, ये सारे के सारे आपको क्या करने हैं, उनके हार्स को एक एक थ्योरी को पढ़ना है। नेक्स्ट आप क्या करोगे कि मेंटल हेल्थ नर्सिंग एक दिन में पढ़ लोगे, फंडामेंटल एक दिन में पढ़ लोगे। कहने का मतलब सर हम सभी सब्जेक्ट की थ्योरी को एक एक दिन में पढ़ लेंगे। ज्यादा दिमाग लगाओगे तो कम्युनिटी और ओबीजी डेढ़ डेढ़ दिन कर देना, इससे ज्यादा नहीं होगा। How can possible, easy to possible, Titan Das, ध्यान रखिएगा। फंडामेंटल 80 पेज एक दिन में नहीं पढ़ सकते क्या? ये पढ़ा ट्रेकिस्टोमी 5 मिनट लगता है यार। आगे ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये सिर्फ आपको मैं अभी थ्योरी अखबार की तरह पढ़ने के लिए बोल रहा हूं। एक दिन हो गया, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, छह दिन में आपने इतना मोटा मोटा सिलेबस आपने अभी तक पढ़ लिया। पीछे बची एमएसएन। एमएसएन के अंदर 10 से 12 सिस्टम होते हैं, तो आप लगभग 4 से 5 दिन के अंदर कंप्लीट एमएसएन की थ्योरी पढ़नी है। 4 से 5 दिन के अंदर रोज एमएसएन के 2 सिस्टम पढ़ने हैं, रोज एमएसएन के 2 सिस्टम पढ़ने हैं, इजी टू इजी टू हो जाएगा। दो सिस्टम को अरेंज ऐसे करें कि एक अगर नर्वस सिस्टम पढ़ रहे हो तो एक हल्का सा सिस्टम ले लें, जैसे कि मस्कुलोस्केलेटल ले लिया। दूसरे दिन एंडोक्राइन पढ़ रहे हो तो आईईएनटी साथ में पढ़ लें। तीसरे दिन कार्डियोवास्कुलर पढ़ रहे हो तो साथ में ऑन्कोलॉजी ले लें। इस प्रकार से आपको अरेंज करना 4 से 5 दिन में। अब इसके अंदर आप एक एक दो दो दिन आगे आया है पीछे जोड़ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि इतने दिन में ही खत्म करनी है। फंडामेंटल एक दिन में पढ़ सकते हो, इजी वे में पढ़ लोगे। मेंटल हेल्थ नर्सिंग बहुत छोटा सिस्टम होता है, 60-70 पेज का जो साइकेट्रिक होती है आराम से पढ़ लोगे। मेंटल हेल्थ नर्सिंग सॉरी आपकी एमएसएन है, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग 4 से 5 दिन में हो जाती है अगर 8-8 घंटे पढ़ते हो तो, और अगर नहीं हो पाती तो 6 से 7 दिन कर दो, एक दो दिन आप बढ़ा सकते हो खुद के स्तर पे। कईयों की स्पीड ज्यादा है तो इसके अंदर कर लेंगे, कहीं ज्यादा में ले लेंगे। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग एक दिन में हो जाती है, जो धीरे पड़ेगा उसको 1.5 दिन। ओबीजी एक दिन में हो जाएगी, जो धीरे पड़ेगा 1.5 दिन, तो डेढ़ डेढ़ करोगे तो भी 3 दिन है। नेक्स्ट हो गया न्यूट्रिशन माइक्रो न्यूट्रिशन मैनेजमेंट, एक दिन में आराम से हो जाएगी। अब यहां मैंने क्या बोला है सर, एक दिन, दो दिन, 2 और 5 7, 8 9 10 11, अरे कितने हो गए, 4 4 5 9 10 11। सर यहां 11 दिन बन रहे हैं, लेकिन मैं आपके यहां कितने लिख रहा हूं, मैं यहां लिख रहा हूं आपका 15 दिन। हो कितने रहे हैं, 11 दिन हो रहे हैं। ध्यान रखिएगा मैंने 4 दिन तुम्हारे एक्स्ट्रा बढ़ा दिए हैं, सीधे सीधे 4 दिन बढ़ा दिए, तो जिन बच्चों की स्पीड कम होगी वो 15 दिन में थ्योरी कंप्लीट कर ही लेंगे। ध्यान रखिएगा वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, अखबार की तरह पढ़ना है, जो भी आपके पास में नोट्स है उसकी थ्योरी पढ़ना है। मेरे सिलेबस के अकॉर्डिंग 11 दिन में पूरी हो रही है, 10 से 11 दिन में थ्योरी कंप्लीट हो रही है। जो बच्चा धीरे पढ़ेगा वो मैक्सिमम, मैक्सिमम 15 डेज में आपको कंप्लीट करनी है रेगुलरिटी के साथ में। ठीक है साहब, 15 दिन में हमारी थ्योरी संपूर्ण कंप्लीट हो चुकी है। 15 दिन में हमारी थ्योरी क्या हो चुकी है, कंप्लीट। अब आपको क्या करना है, अब हमें करना है सर क्वेश्चन प्रैक्टिस। अब हमें क्या करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपको किस चीज के लिए जाना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपके पास में दो किताबें, मैं नाम नहीं लूंगा, आप सब लोग आराम से पहचान पा रहे होगा कि कवि कहना क्या चाहता है। एक होती है सिंगल लाइनर की किताब, एक होगी डबल लाइनर की किताब। एक आपके पास में कैसी है सर, हमारे पास में है सिंगल आपके पास में सिंगल लाइन के क्वेश्चन वाली होगी और एक होगी आपके पास में मल्टीपल लाइन की किताब, एक होगी आपके पास में मल्टीपल लाइन की। सर मल्टीपल लाइन की कौन सी किताब है? तो मल्टीपल लाइन की होती है सॉन्डर्स और मॉसबी। सॉन्डर्स को एनक्लेक्स बोलते हैं और मॉसबी को मॉसबी ही बोला जाता है। क्लियर है? सिंगल लाइनर की किताब एक हरी वाली एक लाल वाली, जो आपके पास में रंग बिरंगी दो किताबें हैं। एक किताब में 6000 क्वेश्चन है, एक किताब में 12000 क्वेश्चन है। जो 12000 क्वेश्चन वाली किताब है उसमें वही 6000 है जो हरी वाली किताब के हैं। समझ पा रहे हो ना मेरी बात को? जो आपकी 12000 क्वेश्चन वाली जो किताब है वो 6000 तो हूबहू कॉपी है। तो 6000 और 12000 में से एक किताब को प्रेफरेंस देनी है, चाहिए आपकी जो मर्जी है जिसको दे देना, जो आपकी इच्छा है वो दोनों में से उसी को एक को प्रायोरिटी देना है, दोनों किताबों को प्रायोरिटी नहीं देना है। क्लियर है? ध्यान रखिएगा, 6000 वाली ले रहे हो तो 6000 वाली ले लो और 12000 वाली लेनी है तो 12000, दोनों में से एक, only select one book, only select one book, दोनों में से एक किताब लेनी है। नेक्स्ट सॉन्डर्स और मॉसबी में से एक किताब लेनी है। लाल पीली में से एक ले ली और सॉन्डर्स मॉसबी में से भी आपको एक किताब लेनी है, जो इच्छाएं है वो ले लो। सर एनक्लेक्स में कितने क्वेश्चन है? तो बेटा हजार क्वेश्चन है। एनक्लेक्स में हजार क्वेश्चन, वैसे एक हजार पैंसठ है और मॉसबी में बाईस सौ पैंसठ क्वेश्चन है। मॉसबी में कितने हैं? बाईस सौ पैंसठ क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और सॉन्डर्स में कितने देखने को मिलते हैं? वैसे तो ग्यारह सौ अस्सी है, लो एग्जैक्टली जो बंदा जाना चाहता है ग्यारह सौ अस्सी क्वेश्चन है। एनक्लेक्स में ग्यारह सौ अस्सी क्वेश्चन है और मॉसबी में बाईस सौ पैंसठ क्वेश्चन है, दोनों में से एक ले ली। यहां छह हजार और बारह हजार वाली एक किताब ले ली। अब इंपॉर्टेंट चीज आती है कि सर सोल्व कैसे करें, तो लिख लिख के क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। लिख लिख के मतलब आपको अपनी रफ कॉपी के ऊपर ओएमआर सीट को बनाना है। और अगर आप सिंगल लाइनर क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हो, थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है, अब थ्योरी नहीं पढ़ रहे हो, अब सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, आपके पढ़ाई के पंद्रह दिन कंप्लीट हो चुके हैं, अब सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो, उसके अंदर मैंने क्या बोला है कि अगर सिंगल लाइनर किताब लेते हो तो रोज के पांच सौ क्वेश्चन डेली के करने हैं, पांच सौ क्वेश्चन पर डे आपको सोल्व करने हैं। कितने करने हैं? पांच सौ क्वेश्चन पर डे, सौ सौ के स्लॉट में करने हैं। सौ क्वेश्चन सोल्व करो, आंसर की देखो, रैशनल पढ़ो, किताब को रखो, आराम से व्हाट्सएप फेसबुक चलो, वापस आओ। सौ सौ क्वेश्चन के स्लॉट में, यानी दिन के पांच स्लॉट में पांच सौ क्वेश्चन कर लिए सिंगल लाइनर के। कितने कर लिए? और अगर पांच सौ क्वेश्चन करते हो तो आगामी दस दिनों के अंदर पांच हजार क्वेश्चन हो जाएंगे। कितने क्वेश्चन हो जाएंगे? पांच हजार क्वेश्चन, यानी एक बुक कंप्लीट हो गई है। अरे क्या हो गई, ध्यान रखिएगा, एक किताब फिर से दस दिन में कंप्लीट हो गई। और नेक्स्ट अगर आप एनक्लेक्स लेते हो तो एनक्लेक्स मोस्टली के रोज के सौ क्वेश्चन करने हैं, सौ क्वेश्चन पर डे आपको सोल्व करने हैं, यानी आगामी दस से बीस दिन में, दस से बीस दिन में ये एक और किताब कंप्लीट हो गई। क्या हो गई? एक और किताब कंप्लीट हो गई। ध्यान रखिएगा, मैंने यहां आपको बता दिया पंद्रह दिन आपने थ्योरी को दिया, ठीक है सर, दस दिन हमने सिंगल लाइनर किताब को, दस से पंद्रह दिन सिंगल लाइनर किताब को दे दिया, तो पंद्रह और दस कितने हो गए? पच्चीस, और दस दिन में एनक्लेक्स को जोड़ दिया चालीस। चालीस दिन की पढ़ाई में आपने कंप्लीट थ्योरी पढ़ ली, ध्यान रखिएगा। उसके अलावा सिंगल लाइनर किताब पढ़ ली, मल्टीपल लाइन किताब पढ़ ली, किसी माई के लाल में औकात नहीं है जो तुम्हारा सिलेक्शन रोक ले। और 360 degree is a physiological need for any horse of the any type of nursing student. Her nursing student के लिए 360 डिग्री तो रामबाण साबित होने ही वाली है, ये तो कंपलसरी है, ये तो कंपलसरी है, फिजियोलॉजिकल नीड है। क्या देखने को मिलेगी? फिजियोलॉजिकल नीड है। 360 डिग्री तो फिजियोलॉजिकल नीड है।